हेलो दोस्तों, welcome to OnlyIAS। देखिए, जब हम बात करते हैं 2022 के नोबेल प्राइजेस की, तो उसमें जो इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज था इस बार का, वो तीन यूएस बेस्ड इकोनॉमिक्स को मिला, जिसमें एक थे Ben S Bernanke जी, उसके साथ ही साथ W, Douglas W Diamond and thirdly Philip H Dybvig. तो इन तीनों को आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि इनको क्यों नोबेल प्राइज इस बार का मिला इकोनॉमिक्स का, राइट। तो उसी चीज को समझते हैं जरा। देखिए, पहली बात आप जानते हो कि नोबेल प्राइज इन छह कैटेगरीज में मिलता है, that is peace, literature, chemistry, physics, medicine and economics. अब आपको ध्यान में ये बात देनी है कि पहले ये पांच कैटेगरीज में आपको नोबेल प्राइज देखने को मिलता था, पर 1968 में क्या हुआ, हमने एक नई कैटेगरी ऐड कर दी, that is economics. देखो एक्चुअल में ना स्वीडन का सेंट्रल बैंक है, that is Sveriges Riksbank, इनके द्वारा एक स्वेरिजेस रिक्सबैंक प्राइज की बात करी गई, जिसको हम आसानी से इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज बोलते हैं। तो यहाँ पर एक्चुअल में क्या हुआ, 1968 और 1969 में इस पर्टिकुलर स्वीडन के सेंट्रल बैंक की क्या थी, 300 एनिवर्सरी थी। तब हमने क्या स्टार्ट कर दिया, तब हमने इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज देना स्टार्ट कर दिया। अब इस बार का ये जो नोबेल प्राइज मिला है ना, ये इन तीन को मिला है, that is Bernanke ji, Diamond and Dybvig. अब इनको ये जो नोबेल प्राइज मिला है, इसके पीछे का रीजन क्या है? इसके पीछे का रीजन है कि इन्होंने बताया है कि जो हमारे बैंक्स होते हैं उनका क्या रोल होता है फाइनेंशियल क्राइसिस के टाइम पे। ठीक है, तीनों ने अपनी अपनी रिसर्च दे रखी है कि क्या रोल था फाइनेंशियल क्राइसिस के टाइम पे, अ, बैंक्स का, तो उसको जरा समझने की कोशिश करते हैं। देखो, सबसे पहले हम बात करेंगे बर्नांके जी की। अब इन्होंने देखो एक्चुअल में एनालाइज किसको किया, ग्रेट डिप्रेशन को एनालाइज किया। देखो समझने की कोशिश करते हैं, 1929 और 1930s के अंदर हमें ग्रेट डिप्रेशन देखने को मिला। अब ये सिर्फ एक्चुअल में ना यूएस में नहीं आया, चलो यूएस में तो था ही था, यूएस में हमें देखने को मिला कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन नियरली 46% कम होगी, अनएम्प्लॉयमेंट 25% तक बढ़ गई, और इसी तरह से यूएस का ये जो चीज स्टार्ट हुई थी वो बाकी जगह पे, चाहे जैसे मान लीजिए ग्रेट ब्रिटेन हो गया, जर्मनी हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, सब जगह हमें हालात काफी खराब देखने को मिले। हर कंट्री में काफी इसका इंपैक्ट आया, लोगों को अपने घर छोड़ने पड़े, रिच कंट्रीज के अंदर भी काफी दिक्कत आई। ठीक है, देखो एक्चुअल, चलो ये तो चलिए हम चीजें हमें पता है। अब लोगों ने ना इस चीज का रीजन ढूंढने की कोशिश करी और एक चीज उन्होंने एक चीज नोटिस क्या करी कि ये जो फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ, जो 1929 के बाद में फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ, इसका एक इफेक्ट क्या देखने को मिला, बैंक का जो खराब सिचुएशन है या फिर बैंक फेलियर आप बोल लीजिए। यहां पे इस पॉइंट को ध्यान से समझना। हमने ऐसा समझा कि फाइनेंशियल क्राइसिस क्या है, फाइनेंशियल क्राइसिस है एक तरह से कॉज, कारण है। किस चीज का कारण है, बैंक फेलियर का। तो बैंक फेलियर क्या हुआ, इफेक्ट हुआ, यानी कि फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ उससे बैंक फेलियर हुआ। लोग ऐसा समझते थे, पर Bernanke जी ने क्या किया, इसका उल्टा प्रूव कर दिया। उल्टा प्रूव करने का मतलब उन्होंने बोला नहीं, ये इफेक्ट नहीं है बैंक फेलियर, ये क्या है, कॉज, ये कारण है। और इफेक्ट क्या है, इफेक्ट है ये, समझ रहे हो। इन्होंने जो ये जो एरो था ना, इसको एरो को ही बदल दिया। पहले हम सोच क्या रहे थे, फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से बैंक फेल हुए, पर इन्होंने क्या बताया, इन्होंने प्रूव कर दिया कि बैंक फेल हुए इस वजह से क्या हुआ, फाइनेंशियल क्राइसिस। समझते हैं, जैसे मान लीजिए एक ना, मान लो कोई छोटी सी सिचुएशन है, मान लो कि एक छोटा सा रिसेशन आया, बिल्कुल एक ना माइनर सा क्राइसिस था। हुआ क्या, इस क्राइसिस में हो हुआ मान लो बैंक रन जैसी सिचुएशन आ गई। बैंक रन की सिचुएशन मतलब कि लोगों को लगने लग गया कि यार बैंक कहीं डूब तो नहीं जाएंगे। उस वजह से क्या हुआ, लोग सभी अपना पैसा निकलवाने बैंकों से आ गए कि हम हमें हमारा हमारा पैसा वापस कर दो। सभी डिपॉजिटर ने बोला कि हमें हमारा पैसा वापस कर दो। तो इससे क्या हुआ, बैंकों की हालत बहुत खराब होगी डेफिनेटली, ठीक है ना। और इस बैंकों की हालत खराब होने की वजह से ये जो शायद एक छोटी सी सिचुएशन थी या फिर छोटा सा रिसेशन होना था, ये बहुत बड़ा रिसेशन बन गया, फाइनेंशियल क्राइसिस ही हो गया, हर जगह पे इसका इंपैक्ट हुआ। तो देखने की पॉइंट ये है, क्या है, देखने का पॉइंट ये है कि अगर बैंक रन यहाँ पे क्या है, एक तरह से कॉज है किसका, फाइनेंशियल क्राइसिस का। इसी पर्टिकुलर रिलेशन के लिए ना कहीं ना कहीं Bernanke जी को ये पर्टिकुलर अवार्ड दिया गया कि इन्होंने इस चीज को पॉइंट प्रूव कर दिया कि बैंक फेलियर क्या है, कॉज है फाइनेंशियल क्राइसिस का, और इसके पीछे का मुख्य कारण क्या है, that is bank run. हो सकता था कि रिसेशन को हम माइनर एरियाज पे ही अवॉइड कर लेते अगर हम बैंक रन जैसी सिचुएशन या फिर ये जो बैंक फेलियर हुए इसको कहीं ना कहीं अगर हम प्रिवेंट कर लेते। इन्होंने इस चीज को ना स्टैटिस्टिकली हिस्टोरिकल तरीकों से प्रूव कर दिया। वो हम क्या से कैसे किया इन्होंने प्रूव, वो नहीं हम देखेंगे क्योंकि हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इनका कॉन्ट्रीब्यूशन, और वो हम इस चीज को समझ चुके हैं। तो यहाँ पर इनकी बात क्या हुई, इन्होंने बोला कि इकोनॉमी को अगर वापस सड़क पे लेके आना ना, वापस इसको ट्रैक पे लेके आना है तो कैसे होगा, हम इसको टैकल करें बैंक फेलियर को, समझ रहे हो। अगर जब मान लो गवर्नमेंट ने इस बैंक फेलियर को टैकल करना स्टार्ट कर दिया ना, कहीं ना कहीं ये फाइनेंशियल क्राइसिस से भी हम बाहर आ गए। ये इनका पॉइंट था कि बैंक का कितना इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर कहीं ना कहीं हमें ये जो बैंक रन जैसी सिचुएशन है या बैंक फेलियर जैसी सिचुएशन है इसको टैकल कर लिया, उससे हम फाइनेंशियल क्राइसिस की सिचुएशन को भी टैकल कर सकते हैं, ठीक है। इवन देखो यहाँ पे इन्होंने डिपॉजिट इंश्योरेंस प्रोविजन की भी बात करी। वो क्या होता है, देखो आप लोगों ने सुना होगा DICGC के बारे में, deposit insurance credit guarantee corporation. अब मान लो कोई मान लो कोई बैंक डूब भी गया, अगर कोई बैंक डूब भी जाता है तब भी आपका पांच लाख तक का क्या होता है, इंश्योरेंस। अगर पांच लाख तक का आपका रुपया है ना किसी बैंक के अंदर, तब भी आपको वो पैसा वापस हो जाता है। तो इस तरह की सिचुएशंस या फिर इस तरह के जो हमने तरीके अपनाए, उससे क्या हुआ, डिपॉजिट इंश्योरेंस की प्रोविजंस आई, उससे बैंक के ऊपर लोगों का ट्रस्ट बना। अब ट्रस्ट बन गया तो ये जो बैंक रन जैसी सिचुएशन थी ये नहीं होंगी, तो बैंक फेलियर जैसी सिचुएशन नहीं आएंगी, बैंक फेल नहीं होंगे तो क्या नहीं आएगा, वर्ल्ड में फाइनेंशियल क्राइसिस नहीं आएगा। पॉइंट समझ आया? और देखो एक और बात भी है, जब ना 2008 में ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आया तो Bernanke जी पता क्या थे, यूएस का जो सेंट्रल बैंक है उसके हेड थे। तो इनकी जो रिसर्च इन्होंने 1983 में करी थी, इसको एक्शन में इन्होंने इंप्लीमेंट किया 2008 के अंदर। उसी वजह से हम थोड़ा ना फाइनेंशियल क्राइसिस को मैनेज करने में थोड़े टाइम के बाद ही ऑब्वियसली मैनेज किया, बट मैनेज हम इसको कर पाए थे। तो इनका ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा। उसी तरह से जो बाकियों की बात कर लें, जैसे डायमंड जी की और डब्बी की, इनका क्या रोल रहा? देखो इन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बताई, जैसे इन्होंने सेवर्स वर्सेस इन्वेस्टर का कॉन्फ्लिक्ट समझाया। देखो सेवर कौन होता है, मान लो आपका ना अकाउंट है एसबीआई के अंदर, ठीक है, तो एसबीआई के अंदर आपका अकाउंट है, आपने मान लो यहाँ पे पचास हजार रुपए जमा करवा रखे हैं एसबीआई के अंदर। अब ऐसा हो सकता है कि आपका जब मन करे आप वहां से जाके पैसा कुछ निकलवा सकते हो। मान लो आपको किसी चीज की जरूरत पड़ेगी, आप आज गए, आपने क्या किया, टेन थाउजेंड रुपीज विड्रॉ कर लिए, ठीक है। पर इन्वेस्टर्स का उल्टा काम होता है, जैसे मान लो ये एसबीआई ही है, एसबीआई ने क्या दिया, किसी को लोन दिया, राइट। अब लोन क्या दिया, मान लो दे दिया इसको बीस साल के लिए, समझ रहे हो, लंबे टाइम के लिए यहाँ पे लोन दे दिया। क्या एसबीआई आपको दो साल बाद ये बोलेगा कि अब मेरा लोन वापस कर दो? The answer is no. तो यहाँ पर देख रहे हो बैंक ने जो लोन दिया वो लॉन्ग टर्म के लिए दिया, पर यहाँ पर जब हम बात कर रहे थे सेवर्स की, तो सेवर्स का तो ये था ना कि जब उनका मन करेगा वो पैसे निकलवा कर ले जाएंगे। तो इस तरह से कैसे मैनेज कर रहे हैं कि शॉर्ट टर्म के लिए जो इन्होंने पैसा इनके पास है वो शॉर्ट टर्म के लिए है, और जिसको ये लेंड कर रहे हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए है। ये क्या है, एसेट को इन्होंने लॉन्ग टर्म के लिए दे दिया, पर लायबिलिटी हो सकता है इनको शॉर्ट टर्म में आ जाए। इस तरह की सिचुएशन को मैनेज कौन कर सकता है? ये मैनेज कर सकते हैं हमारे जो बैंक्स होते हैं। ये जो मिसमैच आया ना कि एसेट है हमारा लॉन्ग टर्म के लिए, लायबिलिटी है शॉर्ट टर्म के लिए, इस मिसमैच को कौन रिजॉल्व करता है? ये बैंक ही रिजॉल्व करते हैं। ये जो मैनेज है करना है लिक्विडिटी की नीड को, इसका इंपॉर्टेंस है यहाँ पे इन्होंने हमें डायमंड जी ने एज वेल एज डिब्रिक जी ने समझाई कि ये मैनेज कौन कर सकता है, इस मिसमैच को बैंक्स कर सकते हैं। और कैसे मैनेज कर रहे हैं, इसी का नाम दे दिया मैच्योरिटी ट्रांसफॉर्मेशन। मैच्योरिटी ट्रांसफॉर्मेशन का यही मतलब है कि बैंक के जो एसेट क्या है वो लॉन्ग मैच्योरिटी के हैं, मतलब लॉन्ग टर्म के लिए हैं। ऑन द अदर हैंड जो बोरोवर्स हैं, सॉरी, जो कहीं ना कहीं जो इनकी लाइबिलिटीज हैं वो क्या है, शॉर्ट टर्म या फिर शॉर्ट मैच्योरिटी की हैं। क्यों? क्योंकि डिपॉजिटर का जब मन करेगा वो पैसे को एक्सेस कर सकते हैं। तो इस तरह के जो बैंक्स हैं एक तरह से क्या हो गए, वो इंटरमीडियरी हो गए, जो किसमें हेल्प करते हैं इस ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर कि एसेट लॉन्ग टर्म को लायबिलिटी शॉर्ट टर्म के साथ जो मैच करना, इसी को बोल दिया मैच्योरिटी ट्रांसफॉर्मेशन या जो बैंक का इंपॉर्टेंट रोल। तो इस तरह से हुआ क्या, इस तरह से डायमंड जी ने, डिब्विक जी ने एज वेल एज जो Bernanke जी, इन्होंने क्या किया, इन्होंने मॉडर्न बैंक रेगुलेशन की एक तरह से नींव रखी। इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल बताया कि बैंक्स का काम क्या, कितना इंपॉर्टेंट होता है फाइनेंशियल क्राइसिस के अंदर। अगर हम बैंक्स को अच्छे से मैनेज करें तो डेफिनेटली हम फाइनेंशियल क्राइसिस को अवॉइड कर सकते हैं। इवन देखो जो हमारी नोबेल प्राइज की कम्युनिटी है उन्होंने ये भी बताया कि जो 2020 में आप देख रहे हो, 2020 में हमने पेंडेमिक देखा कोविड नाइनटीन, तो यहाँ पर इनकी, इनकी और साथ ही साथ जो Bernanke जी, इनकी जो रिसर्च थी उसने हमें हेल्प किया कि किस तरह से हम वहां पर 2020 के अंदर फाइनेंशियल क्राइसिस को हम अवॉइड कर पाए थे। तो फ्यूचर में भी इवन देखो अगर कोई ऐसी सिचुएशन बनती है तो हमें पता लग गया है कि बैंक का रोल बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, और अगर हम उस बैंक रन को या बैंकिंग की जो सिचुएशंस हैं उनको कहीं ना कहीं अगर टैकल कर लें तो डेफिनेटली फाइनेंशियल क्राइसिस को भी हम अवॉइड कर सकते हैं, उसको बहुत बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस होने से डेफिनेटली रोका जा सकता है। यही इन तीनों की कंट्रीब्यूशन थी जो कि एज एन इकोनॉमिक स्टूडेंट हमें अच्छे से समझनी थी और हमने अच्छे से आज वो समझ भी ली। तो इसी तरह से आपको क्या करना है, आपको कॉन्सेप्ट्स अच्छे रखने हैं, ठीक है ना। अगर आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी अच्छी है, I am very sure आप इन चीजों को, जैसे मैच्योरिटी हो गया या बाकी बैंक रन जैसी सिचुएशन होगा, आप इन चीजों को समझ पाए होंगे। इसी तरह से देखो एनसीईआरटीज के अंदर भी आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स मिल जाएंगे जो आपको कंसेप्चुअल क्लैरिटी भी करवाते हैं, साथ ही साथ चाहे प्रीलिम्स हो या मेंस हो, वहां पर अच्छे आंसर्स लिखने में भी आपकी हेल्प कर सकते हैं। इसी पॉइंट को समझते हुए हमारी टीम की तरफ से लॉन्च किया गया है एनसीईआरटी कोर्स, ठीक है। ये बिल्कुल फाउंडेशन कोर्स है। ये पर्टिकुलर कोर्स सेवन्थ नवंबर से स्टार्ट है, जिसके अंदर आपको अलग-अलग चीजें मिल जाएंगी एनसीईआरटी के डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज, ठीक है। तो एक तरह से ये लाइव क्लासेस होंगी जहां पर आपके कॉरस्पॉन्डिंग डाउट्स वगैरह को भी अच्छे से रिजॉल्व किया जाएगा। तो अगर आप इस कोर्स को एनरोल करना चाहते हो और अपने कंसेप्ट्स को और भी बेहतर करना चाहते हो, कंसेप्चुअल क्लैरिटी थोड़ा और इंप्रूव करना चाहते हो, तो definitely D P B dot onlyias dot in पर जाकर इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो I hope being economic student आप समझ पाए होंगे कि किस तरह से नोबेल प्राइज की इन पर्टिकुलर जो, अ, नोबेल लॉरिएट्स हैं इनकी क्या इंपॉर्टेंस है, एंड साथ ही साथ बैंक्स कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं as financial intermediary in our system. तो I hope आपको ये लेक्चर अच्छा होगा। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.